नमस्कार किसान भायों स्वागत है आपका किसान की बात यूटूब चैनल पे तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में NPK 1919 के बारे में चानकरी देखने वाल है NPK 1919 क्या है? NPK 1919 का इस्तेमाल कैसे करते है? NPK 1919 का उपयोग करने का सही समय क्या होता है? NPK 1919 की कीमत क्या होती? इसके बारे में जानकरी हम इस वीडियो में देखने वाल है तो आप इस वीडियो को अंतक जरूर देखे साथ ही दोस्तों आप हमारे चानल को सब्सक्राइब करें बेल आइकोन को भी दबाएए ताके आपको हमारे आगे आने वीडियो भी देखने को मिल सके तो चलिए दोस्तों देखते हैं NPK 1919 के बारे में जानकरी NPK 1919 क्या है NPK 1919 एक राशानिक खाद है इसमें नाइट्रोजेन और फोस्फोरस और पोटेशेम होता है इस खाद में नाइट्रोजेन और फोस्फोरस और पोटेशेम की मातरा एक समन होती है और किसी भी पोधे को बढ़ने के लिए ये तीन चीज़े होने बहुत ज़रूरी होता है ये चीज़े आप जमी और स्प्रे देकर भी आप पोधे तक पहुचा सकते हो लेकिन NPK 1919-A Water Soluble खाद है जिसके कारण आप पोधे के उपर स्प्रे करके भी इसे दे सकते हो NPK 1919-19 का इस्तेमाल कैसे करते हैं? NPK 1919-19 का इस्तेमाल के लिए आपको एक खाद आपके स्प्रे पम के पानी में मिलानी पड़ती है आपको ए NPK 1919-19 एक खाद अलग-अलग कमपनी की मिल सकती है लेकिन हर एक खाद में NPK 1919-19 की मात्रा समान मात्रा होती है इसके इस्तेमाल के लिए आपको 15 लिटर पानी में 60-70 ग्राम का उपयोग करना है चाहिए NPK 1919-19 का उपयोग करने का सही समय क्या होता है? अगर आपका पोधा बहुत छोटा है तो आप इसका इस्तेमाल ना करें आपका पोधा मध्यम स्वरुप का हो तो आप इसका उपयोग कर सकते हो इसके उपयोग S.E. आपके पोधे की बड़त बहुत तेजी से हो जाएगी आपके पोधे को nitrogen और phosphorus, potassium की मात्रा direct पत्तियों से मिल जाती है इसके कारण आपका पोधा बहुत जल्दी बढ़ जाता है, ग्रोव हो जाता है NPK 1919-19 की कीमत क्या होती है? कंपणी के हिसाब से इसकी कीमत बदलती रहती है लेकिन अगर अंदजे से बता है, तो आपको ये 80-100 रुपे पर केजी के हिसाब से बाजार में मिल जाता है अधिक जानकरी के लिए आप अलग-अलग कंपणी के NPK 1919-19 खात की लिंक आपको description में दी है आप अधिक जानकरी के लिए उस लिंक पर जाकर देख सकते हो तो दोस्तों, ये NPK 1919-19 fertilizer के बारे में जानकरी थी आपको ये जानकरी कैसी लगी, आप comment करके चुरू बताए अपने चैनल को subscribe जरू करे, इस वीडियो को like करे, धन्यवाद